खापा शहर तथा स्थानीय खापा थाना अंतर्गत चार किलोमीटर की दूरी पर स्थित गांव उमरी में सुबह 11 बजे के दरमियान गॅस सिलेंडर फटने से हादसा घटित हुआ है। खापा शहर में नेताजी स्कूल के समीपस्थ महमूद सुबान पठान के एक छोटे गॅस सिलेंडर में आग लग गई। इसके अलावा गैस रिसाव के कारण सिलेंडर फटने की दूसरी घटना उमरी जामवाला पानी में हुई, जब घर पर कोई भी नहीं था। यह घटना तब हुई जब खापा शहर में टायर मरम्मत का व्यवसाय करने वाले महमूद सुबान पठान के मालिक नेताजी स्कूल के पास एक किराए के कमरे की रसोई में खाना बनाते समय गैस रिसाव के कारण आग लग गई। आग पर काबू पाने के लिए उस पर कपड़ा डाला गया और कपड़ा लपेटा गया, उस पर पानी डाला गया, लेकिन आग पर काबू नहीं पाया जा सका। लेकिन सिलेंडर फट गया और रसोई, बाथरूम समेत घर में रखा अनाज और जरूरी सामान क्षतिग्रस्त हो गया। साथ ही किचन से सटे कपड़ा दुकान में भी आग लगने से दुकान और किचन में रखे सामान का भारी नुकसान हो गया है। सूत्रों ने बताया कि इस घटना में लगभग एक से डेढ़ लाख के कपड़ों का सामान व घरेलू सामान की क्षति हुई है। इसी तरह की एक और घटना खापा थाना अंतर्गत बड़ेगांव मार्ग के उमरी जामवाला पानी गांव में राजेंद्र डोमाजी गजबे के घर में घटी है। सुबह करीब 11 बजे जब घर के सभी लोग खेत में काम करने गए थे, तभी सिलेंडर फटने से हादसा हो गया और घर में कोई भी नहीं था। सुबह घर के सभी लोग खेत में काम करने गए थे और घर से धुआं निकलता दिखा गया। फिर गांव के सभी नागरिकों ने पानी डालकर आग पर काबू पाया और पूर्व सरपंच नरेंद्र लांजेवार, पुलिस पटेल शुभम लांजेवार, खापा पुलिस स्टेशन के थानेदार सुनील दहीबाते द्वारा बिजली विभाग और फायर ब्रिगेड को जानकारी दी गई। सूचना मिलते ही सभी घटनास्थल पर पहुंचे। बताया जा रहा है कि गैस लीकेज के कारण सिलेंडर फट गया है। घटना में घर का सारा सामान जल गया, जबकि अलमारी में रखे कागजात, पैसे, कपड़े, आभूषण पूरी तरह नष्ट हो गए हैं। साथ ही घर में रखे कृषि उपकरण, अनाज व अन्य सभी सामान नष्ट हो गए हैं, जिसमें आनंद डोंगरे पर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा है। बताया जा रहा है कि करीब तीन लाख रुपए का नुकसान हुआ है। उक्त दोनों घटनाओं में थानेदार सुनील दहीबाते तुरंत अपनी टीम के साथ मौके पर पहुंचे और दोनों घटनाओं का पंचनामा किया। घटना की जानकारी मिलते ही खापा फायर ब्रिगेड उमरी जामड़ा पानी पहुंचकर एक घंटे में आग पर काबू पाया गया। अपने घर में गॅस सिलेंडर की पाइप, गैस रेगुलेटर की नियमित जांच करनी चाहिए और ध्यान रखें कि भविष्य में ऐसी घटनाएं न हो। ऐसी अपील खापा थाने के थानेदार सुनील दहीभाते ने की है। INBCN news के लिए खापा से डॉक्टर चंद्रकांत ठवरे की रिपोर्ट।